नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Niidhi kitchen Lifestyle चैनल पे। कैसे हैं आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आती रहेगी। दोस्तों आज जो मैं आपके साथ घरेलू नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ ना, ये सदियों से चला आ रहा है। बालों को लंबा घना तो करता ही है, साथ ही साथ ये बालों को काला भी बना के रखता है। बहुत ही इजी Remedy है और आजकल तो ये सबके घर में भी अवेलेबल होता है। तो चलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले ले लेना है एक कांच का बाउल और इसमें जो फर्स्ट और जो मेन हमें यहाँ पे ऐड करना है वो है ये ये है मुल्तानी मिट्टी। आप सबको पता होगा पुराने ज़माने में लोग मुल्तानी मिट्टी से अपने बालों को धोया करते थे और उनके बाल, आप सबको याद होगा कि उनके बाल कितने मजबूत होते थे, कितने लंबे, घने और काले होते थे। तो दोस्तों हमें यहाँ पे एक बड़े चम्मच मुल्तानी मिट्टी ले लेना है। इससे आपके बालों में बहुत अच्छा सा स्मूथनेस आएगा, आपके बालों में एक शाइनिंग आएगा और साथ ही साथ आपके बालों को ये मजबूत बनाएगा। दोस्तों आप ज़रूर ये वाला नुस्खा ट्राई करके देखें, ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है। अब इसमें जो सेकंड हम ऐड करने वाले हैं वो तो हम सब का फेवरेट है, वो है आंवला पाउडर। जी हाँ गाइस, ये है गूसबेरी पाउडर, ईज़िली अवेलेबल होता है मार्केट में और ये बालों के लिए तो बहुत ज़्यादा वरदान है। वैसे भी अभी विंटर सीज़न चल रहा है तो आप जितना हो सके उतना इनटेक करें ये गूसबेरी को, आंवला को। थर्ड मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ कलौंजी पाउडर, अनियन सीड। ये हमारे बालों में ब्लैकनेस तो लाता ही है, काला बनाता ही है, साथ ही साथ जो भी ड्राइनेस होता है ना स्कल में उसको भी दूर करता है और बालों में बहुत ही अच्छा सा शाइनिंग भी लेके आता है। तो हम यहाँ पे आंवला पाउडर भी एक चम्मच ऐड करेंगे। हाफ स्पून में यहाँ पे अनियन सीड यानी कि मंगरेल का पाउडर ऐड कर दी हूँ। अगर आपके पास नहीं है पाउडर तो आप ड्राई रोस्ट करके उसे ग्राइंड कर लें, बहुत ही जल्दी हो जाता है। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। अब मैं यहाँ पे ऐड करने वाली हूँ ये ब्राउन वाटर। ये ब्राउन वाटर चाय पत्ती और कॉफ़ी से बना हुआ है। मैं एक गिलास पानी को बॉईल की थी चाय पत्ती और कॉफ़ी डाल के और उसे हाफ कप बना दी। अब इसे मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है, बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं बनाना है इसे, बिल्कुल डाई कंसिस्टेंसी से थोड़ा सा पतला होगा ये। दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपका ये कॉफ़ी का जो ये लिक्विड अगर बच जाता है ना तो आप इससे अपने बालों में स्प्रे कर लें, या बाल को जब आप धोते हैं, जब वॉश करते हैं उसके बाद इससे एक बार और रेजन कर लें, बहुत ही अच्छा सा शाइनिंग आ जाता है। तो इन सबको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना ताकि आपस में सब बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए।
और मैं आपको बता रही हूँ कि इसे वीक में आप दो बार लगाएं, आपको बहुत अच्छा सा रिज़ल्ट आएगा। आपके बाल में एक अलग सी चमक आ जाएगी, साथ ही साथ आपके बाल धीरे धीरे black भी होने लगेंगे और मजबूत तो होगी ही होगी, क्योंकि इसमें हमने कोई भी केमिकल नहीं यूज़ किया है, इसलिए ये आपके बालों को बिल्कुल भी हार्म नहीं पहुंचाने वाला है। ये बिल्कुल नेचुरल और घरेलू चीज़ है। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपना मैसेज कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। Thank you.
दोस्तों, नहाने से आधे घंटे पहले इसे लगा लें और इसे आधे घंटे के लिए बाल में रहने दें। आधे घंटे से 45 मिनट तक बाल में रहने दें। उसके बाद नॉर्मल पानी से इसे वॉश कर लें। रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, आजमाया हुआ है। Thank you.